दोस्तों बॉलिवुड में कई ऐसे अभी नेता हैं जिनकी फिल्में बॉक्स आफिस पर हमेशा ही बहुत बढ़िया काम करती हैं और इनकी कमाई भी बहुत ज्यादा होती है इसका एक सबसे बढ़ा कारण है इन अभी नेताओं की फैन फॉलिंग जो के बहुत ही बड़ी संख्या में है जो के इनकी किसी भी नई फिल्म को देखने के लिए बिताब रहती है इसी कारण या अभी नेता बॉलिवूड के सबसे ज्यादा कमाई वाले बनीताओं में से एक मानी जाते हैं और सबसे ज्यादा सफल भी रहते हैं ऐसे ही एक अभिनेता के बारे में आपको बताने जा रही है जो के अपनी फिल्मों की सफलता के दम पर बॉलिवूर का किंग बन चुका है जी हाँ दोस्तो हम बात करें बालूर किंग शारू खान के बारे में जो के बालूर के सबसे सफल अभिनेताओं की लिस्ट में सबसे ओपर रहे हैं ऐसे में शारू खान की कमाई भी बहुत ज्यादा है क्योंकि इनकी हर एक फिल्म तकरीबन सूपर हिटी रही है और दर्शकों को उसे बहुत प्यार मिला है दोस्तों अगर आपको शारू खान की संपत्ती के बारे में बताएं तो उनके पास तकरीबन 5,000 क्रोड की संपत्ती है जो के उनोंने अभिनेता होने के बाद कमाई है ऐसे में उनके परिवार वाले भी उनकी प्रिशनसा करने में पीछे नहीं रहते के वो अपनी मेहनत के दम पर ही इस मुकाम तक पहुंचे है लेकिन ऐसे में आपको बता दें कि शारू खान के पास इतनी ज्यादा कमाई होने के बावजूनिंकी बहन पाकिस्तान में गृर्बत की जिंदगी गुजाने के लिए मजबूर है जी हाँ दोस्तों आपको बदा देंगे 1947 में देश के विभाजन के समय शारू खान के पिता दिली आ गए थे और उनके चाचा पाकिस्तान के पिशावर में ही रह गए थे शारू खान के चाचा का नाम गुलाम मुहम्मदा उनके दो बेटे मकसूद खान और मनसूद खान भी उनकी के साथ पिशावर में रहते थे शारू खान के चाचा की लड़के का नाम नूर जहां है और वो भी अपने पिता के साथ पाकिस्तान के पिशावर में ही रहती है शारु खान का यह परिवार पिशावर में बांस की सीरियां बना कर बहुत ही मुश्किल से अपना गुजारा कर रहा है और इस समय उनका शारु खान के साथ भी कोई रापता नहीं है इसलिए वैग गुर्बत की जिन्दी गुजारने के लिए मजबूर है अब शारु खान को भी इसके बारे में पता चला है और देखना हो के वो अपने इस परिवार के लिए क्या करते हैं जानने के लिए देखते रहे हैं वाइरल बात हर ख़बर आप तक सबसे पहली अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें